मुवी की सुरुआत में हम एक सिटी को देखते हैं, जहांपर सभी अपने काम में बिजी होते हैं, वहीं हम एक बूढे कपल को देखते हैं, जो मिट्टी के खिलोने बना रहे होते हैं, वो मिट्टी से खुबसूरत से सेफ और एक प्यारी सी लड़की को बनाते हैं, जिनका नाम वो नेधन और मे रखते हैं। उस माश्टर की पत्नी मे को देखकर बहुत खुस होती है। लेकिन तभी उनको हाट अटैक आता है। जिससे वो नीचे गिनने लगती है। और उनके हाथ से मे छूट जाती है। और वो लुड़कते हुए दरवाजे के पास चली जाती येचर मे को उठा कर वहाँ से ले जाता है। इधर माश्टर अपनी पत्नी की मौत हो जाने से पूरी तरह से तूट जाते हैं। और वो खिलोना बनाना बंद कर देते हैं। अगले सीन में हम एक सौप को देखते हैं। जहां का सौप कीपर सभी को खिलोने पर पानी डाल कर उसे रोक देता है और उससे नेथन को लेकर दूर रख देता है। और कहता है कि इसे टच मत करो। ये बहुत मुल्यवान है। ये उस माश्टर के द्वारा बनाया गया लाश्ट खिलोना था। बेसक ये अपना कलर चेंज नहीं कर सकता है। और उन्हें समझ नहीं आ रहा क आखिर ऐसा क्यूं होता है और इस वज़ा से वो इसे बेच भी नहीं सकते। इसके बाद हम रात का समय देखते हैं जहां पर सभी खिलोने जिंदा हो जाते हैं और सभी अपनी अपनी सुनदर्ता और पानी डालने पर रंग बदलने की काबिलियत की बढ़ाई कर रहे होते ह लेकिन यहाँ पर नेथन चूप होता है क्योंकि उसके पास पानी डालने पर कलर चेंज करने की काबिलियत नहीं होती है और जब बाकी के खिलोने नेथन से उसके पावर के बारे में पूछते हैं तो वो बाते बनाने लगता है इसके बाद ये लोग खूब मस्ती करते हैं और इसी दोरान एक पर नेथन पीछे से आकर सब को डरा दिता है। जिससे सभी लोग उस पर बहुत गुस्टा करते हैं और वो वहाँ से चले जाते हैं। यहाँ पर नेथन कहीं न कहीं अपने कलर ना चेंज कर पाने की वज़ा से बहुत दुखी होता है। और वो खिड़की पर आकर बैट जाता है जहाँ पर उसका फ्रेंड रेड पिगी भी आता है और वो नेथन को समझाता है कि कलर ना चेंग कर पाना तुम्हारी कमजोरी नहीं बलकि ताकत है क्योंकि इस वज़ा से तुम्हें कोई नहीं खरीदेगा और तुम हमीशा खुसी से यहीं पर रहोगे अगले सीन में हम एक सफेद बॉल को देखते हैं जो पूरे सहर में लुड़कती हुई इदर उदर आ जा रही होती है इसके बाद वो बॉल लुड़कते हुए उसी जगह पे आती है जहाँ पर नीथन अपनी बाकी के दोस्तों के साथ रहता है उस सफेद बॉल को देखकर सब डर जाते हैं लेकिन अगले ही पल उन्हें पता चलता है कि वो सफेद बॉल कोई बॉल नहीं बलकि एक रोबोट है इसके बाद वो रोबोट उन्हें बताती है कि वो फ्यूचर से आई है इसके बाद नीथन उस रोबोट की परिच्छा लेता है और उसकी और कही तरह के टेश्ट लेता है लेकिन एकिक करके उसके द्वारा की गई सारी भविश्वानिया सच होती है ये देखकर नेथन को भी पूरा विश्वास हो जाता है कि वो रोबोट सच मुछ फ्यूचर से आई है इसके बाद वो उस रोबोट से अपने कलर ना चेंज कर पाने की वज़ा पूचता है लेकिन वो इस सवाल का जवाब नहीं देपाती है और वो नेथन को बताती है कि साथ इसका जवाब फ्यूचर में उस जगा जाने पर मिल सकता है जिस समय तुम्हें बनाया गया था रोबोट का एडिया नेथन को बहुत पसंद आता है और वो उसके साथ उस जूले की तरफ निकल पड़ता है जहां से एक वार्म होल की मदद से रोबोट भविस से यहां आई थी वो किसी तरह इंसानों की नजर से बचते हुए बड़ी मुश्किल से आगे बढ़ रहे होते हैं वहीं दूसरी तरफ हम रेड पिगी को देखते हैं जो एक साइंस की किताब को अपने पीट फर बांद कर नेथन की तरफ निकल पड़ता है क्योंकि उसे साइंस में बहुत रूची होती है इसलिए उसे लगता है कि वो नेथन को भविस में जाने में मदद कर सकता है वहीं दूसरी तरफ हम नेथन और रोबोट को देखते हैं जहाँ पर धेर सारे पालतु जानवर होते हैं और यहाँ पर एक बूढ़ा कच्छवा भी होता है वो जब नेथन की परिसानी के बारे में सुनता है तो वो उसे बताता है कि तुम्हारे सवालों का जवाब एक ही आदमी दे सकता है जिसका नाम है 3W Man जो सब कुछ जानता है जो सबसे बड़ा ग्यानी है उसके पास हर सवालों का जवाब होता है इसके बाद वो नेथन को एक मैप दिखाता है और बताता है कि 3W Man तक पहुँचने के लिए उसे अंडर बल्ड के अंधेरे रास्तों से होकर जाना पड़ेगा और उन अंधेरे रास्तों में Evil Flash नाम का एक सैतान रहता है जिनसे उन्हें बच कर आगे बढ़ना होगा वरना अगर उसकी नजर उन पे पड़ गई तो या तो वो उन्हें बंदी बना लेगा या फिर जान से मार देगा इसके बाद नेथन रोबोट के साथ 3W मैन की तलास में निकल पड़ता है अब ये दोनों इनसानों की नजर से बचते हुए गटर में आ जाते हैं और गटर के रास्ते आगे बढ़ने लगते हैं आगे बढ़ने के दोरान एक बार नेथन रोबोट को यूहीं अस्पिन करने को बोलता है और वो ये देखकर हैरान हो जाता है कि वो रोबोट सच में अस्पिन करने लगती है इसके बाद नेथन रोबोट को स्टॉप बोलकर रोक देता है और उससे पूछता है कि ये क्या है इस पर वो रोबोट नेथन को बताती है कि उसे नहीं पता दरसल उस रोबोट में एक वोईस कमांड का फीचर होता है जिससे कोई भी बोलकर रोबोट को कमांड दे सकता है और अपनी मर्जी के हिसाब से उसे इस्तमाल कर सकता है तभी हम वहाँ एक चुहे को देखते हैं जो एक छोटे से गिफ्ट को लेकर जा रहा होता है अब जब नेथन रोबोट के साथ कुछ आगे बढ़ता है कि तभी उसे नीचे वो गिफ्ट पड़ा दिखाई दिता है जो वो चुहा लेकर जा रहा था नेथन उस गिफ्ट को उठा लेता है और वो उसे एक गिफ्ट के तौर पे उस रोबोट को दे देता है और वो रोबोट उसे लेकर बहुत खुस होती है और उसका सिस्टम नेथन को एक फ्रेंड के तौर पे accept कर लेता है अब जब वो लोग आगे बढ़ रहे होते हैं कि तभी उन्हें महसूस होता है कि कोई भारी चीज उनकी तरफ तेजी से बढ़ रही है और अगले ही पल ये देखते हैं कि पानी की एक बहुत बड़ी लहर इनकी तरफ तेजी से बढ़ रही है ये देखकर नेथन एक लटकती हुई CD पर चड़ जाता है और वो रोबोट भी अपनी जान बचा कर भाग रही होती है कि तभी उसके हाथ से नेथन दौरा दिया गया गिफ्ट छूट कर नीचे गिर जाता है और रोबोट अपनी जान की परवा किये बिना उस गिफ्ट को उठाने जाती है इसके बाद ये लोग किसी तरह बहुत मुश्किल से अपनी जान बचा पाते हैं इसके बाद नेथन उस रोबोट से पूचता है कि तुमने अपनी जान की बाजी लगा कर उस बेकार से गिफ्ट को क्यों उठाया इस पर रोबोट बताती है क्योंकि वो उसका दोस्त है यहाँ पर हमें पता चलता है कि रोबोट नेथन को अपना कितना बड़ा फ्रेंड मानती है इसके बाद हम उसी रेड पिगी को देखते हैं जो अब भी अपनी पीट पर बुक लेकर आगे बढ़ने की कोसिस कर रहा होता है और जब वो एक गटर के पास पहुँचता है तो वो उसकी गहराई और अंधेरे को देखकर उसे वार्म होल समझने लगता है इसके बाद हम रोबोट और नेथन को देखते हैं जिने गटर में दो चूहे मिलते हैं जो इन दोनों को डरानी की कोसिस करते हैं इन में से एक पतले चूहे का नाम सिकी और मोटे चूहे का नाम गीकी होता है और जब उन्हें पता चलता है कि ये दोनों 3W मैन को ढूंड रहे हैं तो वो उनसे कहते हैं कि उन्हें पता है कि 3W मैन कहा रहता है और वो इन दोनों को अपने साथ ले जाते हैं इसके बाद वो दोनों इन्हें बेवकूब बनाकर अपने बॉस के पास ले जाते हैं जहांपर बहुत से चूहे होते हैं जो एक बहतर लाइफ जी रहे होते हैं ये सब देखकर नितन पूरी तरह से हैरान हो जाता है इसके बाद ये दोनों चूहों के बॉस के पास जाते हैं जहांपर बहुत सी कीमती और एतिहासिक चीजे रखी होती है। और जब ये दोनों चुहों के बॉस को देखते हैं तो पूरी तरह से डर जाते हैं क्यूंकि ये कोई और नहीं बलकि एविल फ्लैस होता है। जो खिलोनों को या तो मार देता है या तो कैद कर लेता है क्यूंकि उसे खुबसूरत चीजों को कलेक्ट करने का बहुत सौक होता है इसके बाद Flash रोबोट को कहता है कि तुम हो एक ब्रैंड न्यू रोबोट ये सुनकर रोबोट उससे पुझती है कि क्या तुम मुझे जानते हो इस पर Flash बोलता है कि हाँ वो उसे जानता है इसके बाद हम Flashback का सीन देखते हैं जहाँ पर सिकी और गिकी एक लैब में चूरी करने जा रहे होते हैं जहाँ पर एक वैग्यानिक अपने असिस्टेंट की मदद से उस सफेद रोबोट को बना रहा होता है और वहीं पर सिकी और गिकी की गलती की वज़ा से वो रोबोट अपनी जगा से हट जाता है और लुड़कते हुए इधर उधर जाने लगता है जिसे देखकर वैग्यानिक अपने असिस्टेंट के साथ उसे पकड़ने की कोसिस करता है और एक ऐसा समय आता है जब बाहर का गेट बंद होने की वज़ा से रोबोट बाहर नहीं जापाती और वैग्यानिक उसे पकड़ लेते हैं लेकिन तभी उनका गार्ड गलती से दर्वाजा खोल देता है जिससे रोबोट वहां से निकल जाती है और वैग्यानिक उसे पकड़ नहीं पाते हैं ये देखकर वैग्यानिक का असिस्टेंट गार्ड को उसकी नौकरी से निकाल देता है क्योंकि उसी के दर्वाजा खोले की वजह से उसका रोबोट वहां से भाग गई होती है और यहाँ पर हमें पता चलता है कि वो रोबोट कोई भविस्थ से नहीं आई होती है बल्कि वो एक लैब में बनी होती है इसके वाद evil flash Nathan से कहता है कि तुम तो मेरे किसी काम के नहीं हो क्योंकि तुम्हारे pair पे एक signature है और तुम एक duplicate खिलोने हो ये सुनकर रोबोट कहती है कि नहीं तुम जूटे हो Nathan duplicate नहीं बलá कि original है क्योंकि signature हामिसा original चीज़ों पर होता है ये सुनकर फ्लैस अपने सबसे खुबसूरत कलेक्शन को उनके सामने पेस करता है जो कोई और नहीं बलकी मे होती है और यहीं पर हमें पता चलता है कि जब में बूडी औरत के हाथ से छूटकर दरवाजे के पाच चली गई थी तो उसे वहां से चुरा कर ले जाने वाला कोई और नहीं बलकी फ्लैस ही था में को देखकर नेथन उसे बताता है कि मास्टर ने उन्हें साथ में बनाया था और वो दोनों साथ ही रहा करते थे लेकिन में इस बात से इंकार कर देती है और वहीं फ्लैस नेथन को माने के लिए आगे बढ़ता है लेकिन तभी वो रोबोट नेथन और मे को उठा कर वहाँ से भागने लगता है फ्लैस और उसके बाकी के चुहे उन्हें रोकने की पूरी कोसिस करते हैं लेकिन वो ऐसा करने में असफल रहते हैं और एक ऐसा समय आता है जब रोबोट नेथन और मे को लेकर वहाँ से बाहर निकलने ही वाली होती है कि तभी अचानक से फ्लैस रोबोट पर हमला कर देता है जिससे में उसके हाथों से छूट कर नीचे गिर जाती है जिससे फ्लैस के लोग कैद कर लेते हैं और नेथन गटर के गहरे पानी में गिर जाता है इसके बाद रोबोट और फ्लैस के बीच में एक खतरनाक फाइट होती है जिसमें रोबोट फ्लैस को बहुत बुरी तरह मारती है ये देखकर फ्लैस हार मान लेता है और उस रोबोट को रुपने को कहता है और वहाँ से वापस चले जाने को कहता है फ्लैस की बाते सुनकर रोबोट का voice command mode activate हो जाता है और वो वहाँ से सीधे उस lab की तरफ निकल पड़ती है ये देखकर फ्लैस बहुत खुस होता है और वो समझ जाता है कि रोबोट को कैसे control करना है दूसरी तरफ हम नेथन को देखते हैं जो पानी के अंदर डूपता चला जा रहा होता है इसके बाद हम रोबोट को देखते हैं जो सीधे lab में पहुंच जाती है रोबोट को वापस देखकर वैग्यानिक बहुत खुस होता है इसके बाद उस रोबोट के सामने एक artificial intelligence visible होता है जो रोबोट को उसके बनने की video clips दिखाता है इसके बाद वो रोबोट उस AI से पूछती है कि क्या उसकी तरह और भी रोबोट है जो voice command को follow करती है ये सुनकर AI उसे बताता है कि हाँ उसके जैसे और भी कई रोबोट है इसके बाद वो खुद को wire से अलग करके रोबोट के पास आ जाता है और वो उस रोबोट को voice command देता है और देखते ही देखते वहाँ पर धेर सारे रोबोट आ जाते हैं जो AI कमांड को follow कर रहे होते हैं लेकिन रोबोट को ये सब पसंद नहीं आता है और वो वहाँ से निकल जाती है इसके बाद हम red piggy को देखते हैं जिसे सिक्की और geeky की ड्नैप कर लेते हैं उधर नेथन अभी भी पानी के अंदर फसा होता है कि तबे वहाँ पर एक चमकीली मचली आती है लेकिन अगले ही पल वो मचली वहाँ फस जाती है जिसे निथन आजाद कर देता है इसके बाद वो मचली वहाँ से चली जाती है और अपनी तरह धेर सारी मचलीयों को लेकर वहाँ आती है इसके बाद वो मचलिया नीथन को अपने उपर बिठा कर उसे वहाँ से बाहर निकालने के लिए निकल पड़ती है दूसरी तरफ हम रेड पिगी को देखते हैं जो फ्लैस के सामने खड़ा होता है फ्लैस पिगी को टॉचर करके उससे पूचता है कि बताओ रोबोट कहां पर है लेकिन पिगी उससे कुछ नहीं बता पाता है क्योंकि उसे खुद नहीं पता होता है कि रोबोट कहां पर है ये सुनकर फ्लैस पूरी तरह से फ्रस्टेट हो जाता है दूसरी तरफ हम नीथन को देखते हैं जो मचलियों की मदद से पानी के बाहर निकल जाता है लेकिन तभी एक बड़ा सा चुहा नीथन पर हमला कर देता है और नीथन वहाँ एक गहरी खाई में गिनने लगता है लेकिन तभी वहाँ पर वह रोबोट आकर उसे बचा लेती है उसके बाद रोबोट और उस चुहे में फाइट होना सुरू हो जाती है लेकिन बहुत जल्दी वह चुहा हार मान लेता है और वहाँ से भाग जाता है इसके बाद नेथन रोबोट को अपने साथ चलने और फ्लेस से लड़ने को कहता है लेकिन रोबोट मना कर देती है क्योंकि वो जान गई होती है कि अगर वो फ्लेस से लड़ने जाएगी तो फ्लेस वॉइस कमांड देकर उसे अपने कंट्रोल में कर लेगा इसके बाद ये दोनों 3W मैन की तलास में निकल जाते हैं और लगतार रास्ते में पढ़ने वाली बादाओं को पार करते हुए आगे बढ़ रहे होते हैं तभी इन्हें कुछ टोईज दिखाई देते हैं जो 3W मैन की तरफ जा रहे होते हैं दरअसल आज 3W मैन का बर्डे होता है और आज वो किसी एक के सवालों का जवाब देगा इसलिए सभी अपने सवालों को लेकर 3W मैन के पास जा रहे होते हैं निथन और रोबोट भी उनी के साथ निकल पड़ते हैं और उस जगह पे पहुँचते हैं जहां पर 3W मैन रहता है वहाँ पर मेड़कों की एक टोली होती है जो कहता है कि एक बार में एक ही अंदर जा सकता है इसके बाद एक बड़ी सी छिपकली अंदर जाती है जिन्होंने रोबोट को जकर कर रखा होता है ये देखकर निथन अपनी जान पर खेल कर उन मेड़कों से लड़ने लगता है और बहुत मुश्किल से किसी तरह उस रोबोट को उन मेड़कों से आजाद कराता है इसके बाद वो दोनों 3W मैन के पास पहुँचते हैं लेकिन यहाँ पर कोई इंसान या जानवर नहीं बलकि एक कम्प्यूटर होता है जिस पर टाइप करके लोग अपने सवालों का जवाब जानते हैं अब जब नीथन अपने सवालों को टाइप करी रहा होता है कि तभी वहाँ पर सिकी और गीकी अपना खौफ दिखाने के लिए वहाँ की एक बिल्ली को बता देते हैं कि वो फ्लैस के आदमी है फ्लैस का नाम सुनते ही वहाँ पर भगदर मज जाती है और सारे टॉइस यदर उदर भागने लगते हैं और इसी भागम भाग में पूल तूट जाता है और वो रोबोट एक बड़ी सी चीज पर आकर गिरती है जिससे वो आफ हो जाती है तभी कमरे का दरवाजा खुलता है और यहाँ पर वही गाड आता है जिसके दरवाजा खुलने की वज़े से वो रोबोट लैब से भागी होती है दरसल यह जगा उस गाड का कमरा होता है जिसे सब 3W मैं कह रहे थे वो उसका कम्प्यूटर होता है इसके बाद वो रोबोट को उठा कर वहाँ से ले जाता है और वो उसे ठीक करने की कोसिस करता है लेकिन तभी उसका कूरियर वहाँ आ जाता है और वो अपनी डिलिवरी लेने बाहर चला जाता है इसी मौके का फाइदा उठा कर नेथन रोबोट को लेकर वहाँ से निकल जाता है और जब वो रोबोट के पास दुखी होकर बैठा होता है कि तभी कुछ बच्चे गलती से वहाँ पर मौजूद बड़े से जूले को अस्टार्ट कर देते हैं और जब ये सब डियक्टिवेट पड़ी रोबोट की आखों में पड़ती है तो वो एक्टिवेट हो जाती है क्योंकि नितन ने जो वो गिफ्ट रोबोट को दिया होता है उसमें भी एक जूला होता है जिससे वो रोबोट इमोसिनली जूरी होती है रोबोट को एक्टिवेट देखकर नितन बहुत खुस होता है इसके बाद नेतन रोबोट को आफ करके उस गाट के रूम में रख देता है और वहाँ से फ्लैस से अपने साथियों को छुडाने के लिए निकल पड़ता है क्योंकि वो नहीं चाता था कि उसकी वज़ा से एक बार फिर से उस रोबोट की जान खत्रे में पड़े इसके बाद नेतन सीधी उन चमकीली मचलियों के पास पहुँच जाता है और वो उनके साथ मिलकर फ्लैस के उपर हमला कर देता है सबसे पहले वो गटर का पूरा पानी खोल देते हैं जिससे फ्लैस का पूरा समराज्य पानी में डूबने लगता है इसके बाद नेतन में और अपने बाकी के दोस्तों को पिंजडे से आजाद कर देता है और उन्हें लेकर वहां से निकल जाता है लेकिन इससे पहले कि वो में को लेकर वहां से निकल पाता वहां का वाटर लेवल कम हो जाता है और वो पानी के एक भवर में फस जाते हैं और वो उसमें डूबने ही वाले होते है कि तभी वहाँ पर वो रोबोट आ जाती है जो नेथेन और में को बचा कर वहाँ से ले जाती है फ्लैस के चंगुल से आजाद होकर नेथन के दोस्त बहुत खुस होते है इसके बाद Nathan May और रोबोट के साथ मास्टर के घर पे आ जाता है और जब वो मास्टर के खिलोने बनाने की भटी में से होते हुए अंदर जाही रहे होते हैं कि तभी वहाँ पर फ्लैस आ जाता है फ्लैस को देखकर रोबोट उसे माने के लिए आगे बढ़ती है लेकिन फ्लैस रोबोट को वाइस कमांड देकर अपने कंट्रोल में कर लेता है और वो उस रोबोट से ही Nathan और May पर हमला करवाने लगता है और एक ऐसा समय भी आता है जब रोबोट Nathan और May को माने वाली होती है कि तभी उसके अंदर रखा वो गिफ्ट जो Nathan ने रोबोट को दिया था वो रोबोट के अंदर से निकल कर बाहर आ जाता है और जब रोबोट की नजर उस गिफ्ट पर पढ़ती है तो उसके अंदर बदला होना सुरू हो जाता है और देखते ही देखते वो वोईस कमांड से खुद को आजाद कर लेती है इसके बाद वो वोईस कमांड की प्रोसेस करने वाली चिप को तोड़ देती है और उसके बाद वो फ्लैस को बुरी तरह से मारती है रोबोट को फ्लैस के कंट्रोल से बाहर देखकर नेथन बहुत खुस होता है कि तभी फ्लैस भट्टी में कोईले की चैन को खीच देता है जिससे देखते ही देखते भट्टी में धेर सारा कोईले आने लगता है जिसे देखकर रोबोट नीथन और मे को लेकर वहाँ से भागने लगती है लेकिन तभी फ्लैस भट्टी की आग वाली बटन को एक्टिवेट कर देता है जिससे वो पूरी भट्टी जलते हुए कोईले से भरने लगता है लेकिन किसी तरह बहुत मुस्किल से रोबोट मे को लेकर भट्टी से बाहर निकल जाती है और नीथन भी रोबोट का हाथ पकड़कर बाहर निकल ली ही वाला होता है कि तभी फ्लैस नीथन का पैर पकड़कर नीचे खीचने लगता है और नितन को रोबोट और मे की जानको बचाने के लिए रोबोट का हाथ छोड़ना पड़ता है जिससे नेथन और फ्लैस धदखते हुए लावे में गिर जाते हैं और वहाँ पर एक जोरटार ब्लास्ट होता है जिससे रोबोट और में दूर जाकर गिरती है और अगले सीन में हम देखते हैं कि माश्टर सो कर उठता है जब वो नीचे देखता है तो वहाँ पर मी होती है जिसे देखकर वो माश्टर बहुत खुस होता है इसके बाद वो देखते हैं कि उनकी भट्टी का दरवाजा तूटा हुआ है और जब वो अंदर हाट डाल कर देखता है तो वहाँ पर नीथन होता है जो बिल्कुल काला पड़ गया होता है इसके बाद वो मास्टर नीथन को पोच कर साफ कर देता है और उसके बाद वो एक सफेद चमकता हुआ रियल सेफ लग रहा था ये देखकर वो बहुत खुस होता है क्योंकि फाइनली उसका भी कलर चेंज हो गया था इसके बाद वो दोनों रोबोट के पास जाते हैं जहांपर वो टूटी पड़ी होती है तभी कुछ बच्चे उसे उठा कर गाड के पास लाते हैं और वो गाड उसे बना कर फिर से पहले जैसा कर देता है और जब रोबोट नीथेन को देखती है तो वो बहुत खुस होती है और इसी के साथ ये मोवी यहीं पर खत्म हो जाती है तो वीडियो अगर अच्छी लगे हो तो प्लीज दू लाइक और शेर दा वीडियो और प्लीज सब्सक्राब तो मा चैनल और प्रेश देट बिल आइकन